Hello friends, welcome to my channel kitchen Khurana with love Shuv. आज मैं बनाने जा रही हूँ frenchtoast. बच्चों को ब्रेड खाना तो बहुत ही पसंद है, तो उनको ट्विस्ट करके कभी भी ब्रेड दे दो, वो इजीली खा लेते हैं। तो सबसे पहले चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन टाइमली मिलता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ पे मैंने चार ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं, एक चीज़ स्लाइस ली है, कस्टर्ड पाउडर लिया है, दूध लिया है, एक बनाना है, हनी है और असेंस है मेरे पास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बोल ले लिया है मैंने। सबसे पहले इसमें जाएगा कस्टर्ड पाउडर। आप अपने फ्लेवर का कोई भी कस्टर्ड पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे मिल्क। मिल्क जो है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, फ्रिज का ठंडा दूध इसमें नहीं चलेगा। तो इसको दूध डाल के फोक से अच्छे से विस्क कर लेते हैं ताकि इसमें कोई भी लम्स नहीं रह जाए। ये अच्छे से विस्क हो चुका है, इसमें अभी कोई भी लम्स नहीं है। तो इस वक्त अभी हम ऐड करेंगे अपना बचा हुआ दूध। दूध हमारा हो चुका है। अभी हम इसमें असेंस डालेंगे। आप अपने फ्लेवर का कोई भी असेंस डाल सकते हैं। मिठास के लिए यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ हनी। आप चाहें तो चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। ये देखिए काफ़ी अच्छी स्लरी बन के तैयार हो गई है हमारी। अभी इसमें मैं डाल रही हूँ सिनामन पाउडर, दालचीनी का थोड़ा सा पाउडर इसमें डाल रही हूँ टेस्ट को एनहांस करने के लिए। इसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि कोई भी लम्स नहीं रह जाए। अभी इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ब्रेड आसानी से इसमें डिप हो जाए। तो अभी ब्रेड लेके उसको अच्छे से डिप कर लेते हैं। इसको जल्दी से निकाल के प्लेट में डाल लेंगे क्योंकि दूध में डालने से ये काफ़ी जल्दी से नरम हो जाता है। तो जल्दी से दूसरा ब्रेड पीस भी कर लेते हैं और फिर हम इसको तवे पे सेक लेंगे। दोनों ब्रेड स्लाइसेस मेरी अच्छे से हो चुकी हैं। तवा मैंने गरम करने के लिए रख दिया है पहले से ही। इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। बटर मेल्ट हो चुका है, बिना टाइम गवाए। अब हम ब्रेड स्लाइसेस रखेंगे और दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे इसको।
ये देखिए, काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। दोबारा से बटर डाल दिया है मैंने और दूसरी ब्रेड स्लाइसेस को भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं हम। ये देखिए, काफ़ी अच्छी सी क्रिस्पी ब्रेड स्लाइस तैयार हो चुकी है हमारी और इसको भी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अभी बनाते हैं सेकंड ट्विस्ट। तो इसके लिए मैंने एक चीज़ स्लाइस लिया था, ब्रेड ले लिया है, उसके ऊपर डालेंगे चीज़ स्लाइस और उसको अच्छे से दूसरा ब्रेड स्लाइस लगा के अच्छे से प्रेस कर लेंगे और उसके बाद इसको हम इस स्लरी में डिप करेंगे। दोनों साइड से अच्छे से डिप कर लेना है हमने। सारा दूध इसने ऑब्जर्व कर लिया है, तो अभी इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो चलिए जल्दी से इसको तवे पे सेक लेते हैं। बटर डाल दिया है मैंने और ये चीज़ स्लाइस वाला ब्रेड भी जल्दी से गरम कर लेते हैं। दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे इसको भी हम। काफ़ी अच्छे से हो गया है। इसको भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो अभी ऊपर से हम इसको गार्निश करेंगे बनाना के साथ। बनाना के मैंने पतले पतले स्लाइसेस करके ले लिए हैं और इसके ऊपर थोड़ा सा हनी जाएगा। तो ये frenchtoast की रेसिपी हमारी बनके तैयार हो गई है। आप भी बनाइए और अपने बच्चों को खिलाइए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।